हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे Hydronephrosis के बाद, मतलब इसके जब ऑपरेशन होते हैं, जब ये सीवियर हो जाता है, Hydronephrosis सीवियर या मॉडरेट हो गया है, तो जनरली इसकी सर्जरी होती है, वो मेडिसिन से सही नहीं होता है। तो Hydronephrosis में फ्लूइड इकट्ठा हो जाते हैं Kidney में, जिसकी वजह से Kidney में इन्फ्लामेशन हो जाते हैं और स्वेलिंग आ जाती है, और बाद में Kidney के जो सेल्स होते हैं, Kidney के जो पेरेन्काइमा होते हैं, वो नेक्रोसिस कर जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं और अंत में जाते जाते पूरा Kidney ख़त्म हो जाता है। तो सबसे पहले कुछ तरीके की जो टेस्ट होते हैं हम उसके फिगर को देखेंगे। तो ये था सीटी, ये Hydronephrosis का ये सीटी है। तो इस तरीके से इस एरिया में जो ये एरिया है, ये इसमें क्या फ्लूइड इसमें इकट्ठा हो गए हैं, जिसकी वजह से ये डैमेज हो गया। और जो दूसरा चित्र है गाइस, ये कुछ इस तरीके से ये एमआरआई है। तो गाइस इस एमआरआई में आप देखेंगे यहाँ पे ये एरिया जो है वो इस तरीके से ये दोनों Kidney है, इस तरीके से इसमें भी Hydronephrosis की, ये Hydronephrosis का केस है, इसमें भी फ्लूइड इकट्ठा हो गए हैं और Kidney डैमेज हो रहा है इस तरीके से। तो गाइस ये आईवीपी का स्ट्रक्चर है, इसको आईवीपी कहते हैं, आईवीपी ये भी एक जांच होती है। तो इसमें ये Kidney है, ये उसका यूरेटर है और ये Kidney है, ये यूरेटर है, ये भी Kidney डैमेज हो गई है। तो आईवीपी क्या होता है, एक प्रकार के पाइलोग्राम होता है, Kidney का एक जांच होता है। इसमें कंट्रास्ट का यूज़ करके एक्चुअल की चित्र जो होता है उसको खींचा जाता है। ये भी एक प्रकार का एक्सरे होता है जिसमें कंट्रास्ट यूज़ करते हैं। तो ये भी केस वही है Hydronephrosis का, इसमें भी Kidney डैमेज है। और गाइस, और गाइस जो Kidney की सर्जरी होती है, Kidney में Hydronephrosis का जो ऑपरेशन किया जाता है, जो सर्जरी होती है, और ये जो वर्टिब्रा दिख रहे हैं ये वर्टिब्रा होते हैं और ये वर्टिब्रा के डिस्क होते हैं और यहीं से निकलता है नर्व निकलती है, जिसकी वजह से दर्द होता है, जिस जो पेन को ले जाती हैं, जो पेन को कैरी करती हैं। तो जो, जो Kidney की सर्जरी होती है, Kidney की सर्जरी में ये जो वर्टिब्रा होता है, इसमें, इसमें क्या करते हैं कि जो एल फोर है, जो एल फोर है, एल फाइव है और जो एस वन वर्टिब्रा होते हैं, इस वर्टिब्रा में इंजेक्शन लगाए जाते हैं। एनेस्थीसिया के डॉक्टर इसमें इंजेक्शन लगा के इसको कुछ समय के लिए सुना करते हैं, उसके बाद सर्जन इसको सर्जरी करता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि सही नर्व में वो इंजेक्शन नहीं लगता है, सही नर्व को टारगेट नहीं कर पाता, दूसरे नर्व को टारगेट कर दिया है, तो मरीज़ में बाद में कई तरीके के complication आ जाते हैं। और जनरली कुछ मरीज़ में मतलब इसके कई वजह होते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि ये डॉक्टर की वजह से होता है, मतलब डॉक्टर सही नर्व को मतलब ब्लॉकेज नहीं कर पाता, उसको एनेस्थीसिया नहीं कर पाता है, वो किसी बगल के नर्व को डैमेज कर दिया है इंजेक्शन के ज़रिए। हालांकि उसमें फ्लोरोस्कोपी यूज़ होता है, तमाम टेक्निक यूज़ होती है, फिर भी मिस्टेक उसमें हो सकता है। तो ये जनरली एनेस्थीसिया की प्रॉब्लम की वजह से होता है। तो एक मरीज में, एक पेशेंट में जो सेंट्रल एनेस्थीसिया हुआ है गाइस, जिसमें रीढ़ की हड्डी में इंजेक्शन लगा के सुना किया जाता है बॉडी के दूसरे हिस्सों को, उसको सेंट्रल एनेस्थीसिया कहते हैं। तो सेंट्रल एनेस्थीसिया में Kidney की सर्जरी में, लोअर एब्डोमेन की सर्जरी में, मतलब ख़ास तौर से एल फोर या एल फाइव और एस वन जैसे जो एरिया होते हैं, वर्टिब्रा होते हैं, उसके जो एडजेसेंट जो नर्व लगी होती हैं उसको ब्लॉक करना पड़ता है सर्जरी में। तो बाद में वो complication बन जाती हैं, ये मतलब डॉक्टर उसको सही तरीके से उसको ब्लॉक नहीं कर पाया तो बाद में वो दिक्कत हो जाती है। तो इस मरीज़ में दिक्कत हो गई तो हम उसके एमआरआई को यहाँ पे देखेंगे। तो गाइस, तो यहाँ पे है एमआरआई है और किस किस चीज़ों की एमआरआई यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, बिल्कुल साफ साफ है। ये एमआरआई है, टी टू है, एक्सियल है और सेजाइटल है। टी वन एक्सियल है और सेजाइटल मतलब इस, और इसमें problem क्या है, डिफ्यूज़ एनुलर डिस्क बल्ज, यानी जो डिस्क है वो बल्ज कर चुका है। कहाँ पे किया है, यहाँ पे एल फोर में, एल फाइव में, एस वन में, मतलब कि इस लेवल पे, यानी कि L four, L five, S one level पे क्या हो जाएगा, डिस्क बल्ज कर चुका है, डिफ्यूज़ एनुलर डिस्क बल्जिंग हो गई है और इसकी वजह से इसमें कई problem आ रही है। और जो जो वेंट्रल थीकल जो शैक है साथ में इसमें पार्शियल एफासमेंट हो गया है ऑफ बाइलेटरल न्यूरल फोरामिना में, मगर इसमें सेंट्रल कैनाल में किसी तरीके की कोई स्टेनोसिस नहीं पाई गई है, मतलब कि साफ है, ये सेंट्रल एनेस्थीसिया जो किया गया है इसी की वजह से ये complication हुआ है। तो गाइस इस चित्र में हम समझ सकते हैं जब ऑपरेशन होता है तो इसमें क्या है, इसमें जैसे कि ये स्पाइनस प्रोसेस इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं डिस्क, इसको वेंट्रल बॉडी कहते हैं। ये जितना है ये सब वेंट्रल बॉडी है, या इसको वर्टिब्रा बोलते हैं, वर्टिब्रल बॉडी है ये है। और ये स्पाइनल रूट्स हैं, ये नर्व के रूट्स हैं। इसी इसी रूट्स को गाइस, इसी रूट को, ये जो रूट है, जो ये रूट दिख रहा है, आ, मतलब कि एल फोर पर और एल फाइव पर, इसी रूट को सेंट्रल एनेस्थीसिया किया जाता है, मतलब इसी को ब्लॉक किया जाता है। उसके बाद सर्जरी होती है। तो उसको ब्लॉक करने में किसी वजह से अगर मतलब टेक्निकली कोई इशू आ गया है, जैसे टेक्नीशियन की वजह से कोई गलती हो गई है या पेशेंट में कुछ इस तरीके की problem है, तो ये बाद में सिम्टोमेटिक हो जाता है, बाद में बहुत ज़्यादा दर्द करने लगता है और मरीज़ को surgery ke bad इलाज करना पड़ता है। पहले तो वो नेफ्रोलॉजी के यहाँ ट्रीटमेंट कराता है, उसके बाद न्यूरो सर्जन को मतलब न्यूरो सर्जन को रिकमेंड करना पड़ता है। न्यूरो सर्जन उसको देखता है और चूँकि वर्टिब्रा का मामला है तो वर्टिब्रा के लिए न्यूरो सर्जन, न्यूरो और स्पाइनल सर्जन उसको देखते हैं और इसको, इसमें मेडिकेशन चलता है और मेडिकेशन के अलावा सर्जिकल प्रोसीजर भी इसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। इस चित्र में आप देख रहे हैं ये, ये नॉर्मल डिस्क कुछ इस तरीके से होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नॉर्मल डिस्क होता है और ये डिस्क बल्जिंग कुछ इस तरीके से होता है। और जब डिस्क हर्निएट हो गया है तो कुछ इस तरीके से problem आती है, इस तरीके से इन्फ्लामेशंस और स्वेलिंग वगैरह आ जाती है। और ये वर्टिब्रा है, ये वर्टिब्रा इस तरीके से है ये, और ये सब डिस्क हैं।
और यहाँ से रूट्स निकली रहती है। तो और हम दूसरे इमेज में देखेंगे इसको, यहाँ पे गाइस देखिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपली इसमें इसमें और इसी रूट में problem है। तो इस रूट को मतलब कि ये एल थ्री है, ये एल फोर है, एल एल फाइव है और ये एस वन है। तो जो बल्जिंग हुई है डिस्क की वो इसी जगह पे हुई, इसकी वजह से मरीज़ को ऑपरेशन कराने के दो ढाई महीने के बाद, तीन महीने के बाद सिम्टम चालू है और वो जल्दी ठीक नहीं होता, काफ़ी लंबा ट्रीटमेंट इसके लिए चलता है। हालांकि वो न्यूरोसर्जन इसको इसको अच्छे तरीके से मेंटेन करते हैं और ये problem होती है सेंट्रल एनेस्थेसिया की वजह से। तो गाइस ये एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो बनाया गया था, मतलब कि ट्रीटमेंट पर्पज़ से नहीं है, एजुकेशनल और मतलब Awereness के लिए, जागरूकता के लिए है। धन्यवाद दोस्तों।